अस्ट्रेलिया स्टडी वीजा को लेकर कई तरह की बातें आज की वीडियो के जरीया आपके साथ शेयर करेंगे क्योंकि बहुत अच्छा वीजा सक्सेस रेट इस समय पर देखने को मिल रहा है कैसी प्रोफाइल्स पर वीजा आ रहे हैं ये भी डिसकस करेंगे किन स्टूडेंट्स को देरी बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए जुलाई इंटेक की अगर हम बात करें टाइम बीच में कम है फॉर्मालिटी बहुत ज़ादा रहती हैं उस्ट्रेलिया स्टडी वीजा अप्लाई करने के लिए तो आज की वीडियो में ये धेर सारी इंफोमेशन आपके साथ हम ज़रूर शेयर करेंगे ताकि आपको पहले तो ये पता चल सके कि वीजा ट्रेंट क्या चल रहा है किस तरह की प्रोफाइल्स पर ज़ादा वीजा आप देखे जा रहे हैं और आपने किस धंग से अप्लाई करना है ताकि बिल्कुल सही तरह से अप्लाई करें और अपना वीजा हसल करें स्वागत है आप सभी का मैं हूँ हर जोतकौर और डिटेल में ये पूरी इंफोमेशन आपके साथ शेयर करेंगे नविगेटर्स ओवर सीज से वीजा एक्सपर्ट मिसिस वीना गोईल मैं हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है मैं नमश्काल नमश्काल तो मैं जरूर पहले तो ये बताईए कि अब जैसे की ऐस्ट्रेलिया स्टडी वीजा के हम देख रहे हैं अच्छी न्यूज हम इसे मान सकते हैं आप प्रोफाइल वाइस भी जरूर स्टूडेंट्स को गाइड कीजेगा ये कैसी प्रोफाइल थी और कैसी ऑप्शन के साथ ये आगे बड़े कैसे कोर्से में वीजा सक्सेस रिट जादा देखा जा रहा है हर जो जो बच्चों के प्रोफाइल ठीक हैं जिनका कोई ज्यादा गया अपनी हर बार में ख़ल हर वीडियो में बता रहे हैं वो उनके वीजा में कोई प्राबलम नहीं और जो पीछे वीजा रोके हुए थे वो अब आनने शुरू हो गया है और जो रिजल्ट है वो 60-70 परसेंट जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट माना जा सकता है जब भी कोई कंट्री थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होती है तो डर लगता है कि वीजा क्या रहे है तो अगर 60-70 परसेंट तक वीजा सक्सेस रेट जा रहा है मोर दन 50 परसेंट तो वह एक अच्छा सक्सेस रेट मानना चाहिए और अभी मतलब पिछले कुछ दिनों से काफे मोमेंट शुरू हो गई है और यह माना जा रहा है कि में में तो बहुत अच्छे वीजा निकलेंगे और यह जो है नियूस पेपर है जो अस्टेलिया का वही कि में की आज ही हमारे पास वो नियूस आई है कि में का वीजा सक्सेस रेट बहुत अच्छा होने वाला है और उसके बाद में में तो यह जो अभी फाइलें रुकी हुई है उनके आ रहे है अभी अप्रिल खत्म होने वाला है लेकिन जुलाई के बाद वीजा जो है क्योंक काफी अच्छा वीजा देंगे तो इसलिए अस्ट्रेलिया के स्टूडेंट्स अब बिल्कुल ना डरें बिल्कुल बेजी जगों के फाइल लगाओ अपनी मिना डर के फाइल लगाओ तो सिक्स बैंड आइल्स के नौट लेस दन 5.5 बैंड या सिक्स बैंड इच डिपेंड करता है यूनिवर्स्टी और कॉलेज जिस पे हां वेट में वीजा कम आता है डिप्लोमा कोर्सेज में तो कोशिश करें आप की डिगरी कोर्सेज में ही लगाएं और परसंटेज जैस अगर आपके स्टीट बोर्ड के हैं तो कॉलेजिस भी ले रहे हैं क्योंकि जब वीजा आना है बैचुलर या मास्टर्स में आना तो कॉलेजिस भी आपको ले सकते हैं और अगर आपके क्योंकि यूनिवर्स्टीज का अगर आपका प्रोफाइल बहुत अच्छ है जीटी म सब कुछ ठीक है, financials ready है, income 12 लाग से उपर ले रही है, सारी university है, आज भी हमारी उनसे detail में बात होई है, और अगर business man है, तो फिर वो GST के form ज़रूर मांगते हैं कि आपका GST apply हो, और आपके business के सारे proof हो, service वालों से तो खली form 16 चाहिए और income tax returns ही है, income tax returns last two years के आप दे सकते हैं, लेकिन एक साथ ना भरी हो, ये चीज़ का आप धियान रखें, तो visa आने के बहुत संभावना है, क्योंकि आप देखे 60 to 70% इस time results जा रहे हैं, जो कि हम इस time अच्छा मान सकते हैं, हालात को देखते हैं विल्कुल, विल्कुल सही बात है, और students जरूर apply करें, तो अच्छे consultant की सला से, अच्छे consultant की guidance से ही करें, जैसे कि मैं आपने बताया, degree course का एक अच्छी option रहती है, अच्छे success rate के लिए, और students इन ही कई बार ऐसे लगता है, ये चोटी चोटी बाते हैं, लेकिन ये ही चोटी intake के लिए apply करना चाहरे हैं, तो सही धंग से और सही options के साथ ही आगे बढ़ें, और आप जरूर अपना Australia का study visa timely हासिल कर सकें, बहुत बहुत थैंक्स मैं, ये detail में आपने students को अच्छा guide किया, और जैसे कि मैं आपने बताया कि जो रुके हुए files ही, उन पर अभी visa नहीं आये अपने documents अपने साथ जरूर लेकर आईएगा तांकि assessment की जाए, सही option आपको guide की जा सके, बहुत बहुत थैंक्स मैं, ये पूरी information शेर करने के लिए, आगे भी हम इसी तरह से student के लिए और informative videos लेकर आते रहेंगे, फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त, thank you so much, thank you